Hello dear friends, how are you? This is lecture number 21। आज हम लेक्चर पढ़ रहे हैं 21। 21 लेक्चर के अंदर हम चैप्टर पढ़ेंगे 7 चैप्टर। चैप्टर नंबर 7 हमारे पास डील करता है 95 सेक्शन से लेकर 105 तक, ठीक है। उसके अंदर हमारे पास क्या है, process to compel the production of documents. कोई भी किसी किस्म का कोई भी क्रिमिनल केस में अगर आपको डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर है, कोई दस्तावेज़ात की ज़रूरत है, तो फिर आप वो पेश करवा सकते हैं, ठीक है। उसमें आर्डर रिट जारी करवा सकते हैं। प्रोसेस मीन्स कोई रिट किसी भी चीज़ की अपीयरेंस के लिए। एंड अदर मूवेबल प्रॉपर्टी, या फिर कोई भी चीज़ मूवेबल प्रॉपर्टी, फॉर एग्जांपल कोई ऑफेंस हुआ हो उसमें किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट हो, फॉर एग्जांपल कोई वेपन है, कोई मूवेबल प्रॉपर्टी, फॉर एग्जांपल कोई कार वगैरह है, कोई मोटर बाइक है, उसको पेश करवानी हो तो फिर भी वो भी चैप्टर 7 के तहत पेश होगी, ठीक है। And for the discovery of persons wrongfully confined, या फिर जो भी शख्स गलत तरीके से इलीगली कहीं पर कैद किया गया है उसकी रिकवरी भी इसी सेक्शन के तहत होगी, उसकी डिस्कवरी भी इसी हमारे पास चैप्टर के तहत होगी। जैसा कि 100 C R, C R P C के सेक्शन 100 में आपने पढ़ा है कि हमारे पास रॉन्गफुली किसी को कन्फाइंड किया जाता है, उसकी क्या होती है, वहाँ से रिकवरी होती है, ठीक है। तो फिर ये एक रिट है हैबियस कॉर्पस, ठीक है। जैसा कि हमारे पास 491 जो है बिल्कुल इसी तरह ही, ठीक है। इसमें डिफरेंस क्या है वो तो हम मैं आपको बाद में चलकर समझा दूंगा, ठीक है। सेक्शन 94 डिस्कस कर लेते हैं। चैप्टर हमारे पास 7 के अंदर हम आज डिस्कस कर रहे हैं portion A, summons to produce. Summons भेजना, ठीक है, नोटिस भेजना के कुछ पेश करने के लिए, ठीक है। क्या पेश करने के लिए, सेक्शन 94 बात करता है summons to produce document और अदर थिंग, कि हमारे पास सेक्शन 94 हमारे पास बात करता है कि डॉक्यूमेंट्स पेश किए जाएं या फिर कोई और चीज़ या अदर थिंग, जो भी चीज़ आपको रिक्वायर है उस केस में, ठीक है। सब सेक्शन 1 बात करता है व्हेन एवर एनी कोर्ट, जब कोई भी court or any officer in charge of a police station, या फिर कोई पुलिस स्टेशन का जो officer in charge means S H O है, ठीक है, ऑफिसर इंचार्ज कौन है, एस एच ओ ही है ना हमारे पास, ठीक है। तो फिर वो एस एच ओ, यहाँ तक बात क्लियर है। Considers that the production of any document, वो ये बेहतर समझता है, वो ये समझता है कि किसी डॉक्यूमेंट्स, किसी दस्तावेज़ की हमारे पास प्रोडक्शन ज़रूरी है और other thing is necessary और desirable for the purpose of any investigation, inquiry, trial और other proceedings under this code, ठीक है, कि जो डॉक्यूमेंट्स है वो या फिर उसके अलावा कोई और चीज़, अदर थिंग मीन्स कोई भी चीज़ हो, चाहे फिर वेपन हो, फिर चाहे मोटर बाइक हो, चाहे वो कार हो, चाहे कोई भी चीज़ हो, ठीक है, अगर उसकी इस केस में, ठीक है, ज़रूरत है किस चीज़ में, इन्वेस्टिगेशन में, इंक्वायरी में, ट्रायल या फिर कोई भी अदर प्रोसीडिंग्स में इस कोड के तहत, ठीक है, by or before such court or officer, चाहे वो कोर्ट, कोर्ट के, अ, सामने ज़रूरत हो या फिर उस ऑफिसर के सामने जो पुलिस ऑफिसर है। Such court may issue of summons, तो फिर वो कोर्ट क्या कर सकती है, समन इशू कर सकती है। और सच ऑफिसर, ठीक है, रिटर्न आर्डर, या फिर जो ऑफिसर है पुलिस ऑफिसर वो भी एक रिटर्न आर्डर हमारे पास जारी कर सकता है। To the person in whose possession, जिस शख्स की पोजीशन में है वो चीज़ उस पर, उस पर्सन को समन्स भेजे जाएंगे, ठीक है। और पावर सच डॉक्यूमेंट, या फिर उस शख्स के पावर में, अंडर में वो डॉक्यूमेंट्स है, आर थिंग, या फिर वो चीज़ उसके अंडर में है, इज़ बिलीव टू बी, वो यकीन रखता है वो ऑफिसर या फिर कोर्ट कि वो चीज़, or thing is believe to be, कि वो चीज़ उसी के पास ही है, मीन्स वो डॉक्यूमेंट्स उसके पास ही है, ठीक है। Requiring him to attend and produce it, ठीक है, उसको तलब किया जाएगा और उसको हुक्म दिया जाएगा कि आप पेश हों और वो डॉक्यूमेंट्स पेश करें व वो चीज़ कोर्ट के सामने पेश करें। आर टू प्रोड्यूस इट, या उसे पेश करें आप, at the time and place stated in summons or order, वो वक्त या फिर वो जगह जो कि समन में बताई गई है या फिर आर्डर में। अगर कोर्ट है तो समन भेजेगी, अगर पुलिस ऑफिसर या फिर कोई भी हमारे पास अदर ऑफिसर भेजता है तो फिर वो आर्डर में बताया गया होता है, लिखा होता है कि वैसे भी ये आर्डर हमारे पास क्या होता है, रिटर्न आर्डर होता है, राइटिंग में होता है। The order shall be in writing, तो फिर वो आर्डर रिटर्न में होगा तो वहाँ लिखा होगा कि कौन सी कोर्ट में कौन सी ऑफिस में आपने पेश होना है और कहाँ पर ये डॉक्यूमेंट्स आपने पेश करने हैं। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद हम चले जाते हैं, हमारे पास प्रोविजो, इसमें शर्त रखी गई है, provided that no such officer shall issue any such order requiring the production of any document or other thing which is in the custody of a bank or banker as defined in the Bankers Books Evidence Act। अब जो बैंकर्स बुक्स एविडेंस है उसके तहत अगर कोई चीज़ कस्टडी में है या किसी बैंक के या फिर किसी बैंक के अकाउंट के अंडर में है कोई चीज़, तो फिर वो ऑफिसर, वो कोर्ट जो है ऐसा आर्डर नहीं करेगी। हमारे पास कोर्ट नहीं, यहाँ पर सिर्फ प्रोविजो दिया गया है वो किसी ऑफिसर के लिए, नो सच ऑफिसर, कोर्ट के लिए नहीं गया कहा गया, ठीक है। अगर कोई पुलिस ऑफिसर को कोई चीज़ रिक्वायरमेंट है या फिर किसी डॉक्यूमेंट की या किसी चीज़ की, तो फिर वो बैंक में कोई भी चीज़ अगर रखी गई है किसी, किसी भी शख्स की, ठीक है, कोई सिक्योरिटी, कोई प्राइवेसी, कोई अकाउंट्स वगैरह या फिर कोई भी चीज़, फॉर एग्जांपल हम घर के गहने वगैरह कोर्ट में रखते हैं ना, तो फिर ऐसी चीज़ वो ऑफिसर नहीं मंगवा सकता, ठीक है।
And relates or might disclose any information with relate to the bank account of any person except. अब जो हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है उस बैंक अकाउंट से रिलेटेड वो उसको डिस्क्लोज नहीं करेगा, वो राज उसका फाश नहीं करेगा, अनलेस एक्सेप्ट, उसके लिए एक्सेप्शन दी गई है कि हमारे पास for the purpose of investigation and offence under section 403, 406, 408 and 409, ये हमारे पास प्रॉपर्टी से रिलेटेड हमारे पास ऑफेंस हैं, and sections 494, 21 and 2 424 both inclusive. Inclusive का क्या मतलब है? फॉर एग्जांपल 424 है ना, 424 भी आ गया, ठीक है, इसके अंदर जो भी है बीच में वो भी आ गए, और 421 भी आ गया और 424 भी आ गया, ठीक है। इंक्लूसिव, बोथ इंक्लूसिव मीन्स उसका मतलब होता है फॉर एग्जांपल 1 से लेकर 5 तक, तो मीन्स बोथ इंक्लूसिव क्या मतलब है, मीन्स 1 भी आ गया, 2 भी आ गया, 3 भी आ गया, 4 भी आ गया, 5 भी आ गया। अब ऐसा नहीं है कि 1 से लेकर 5 तक तो 1 को छोड़ दिया जाएगा, 5 को छोड़ दिया जाएगा, 2 3 4, ऐसा नहीं, ठीक है, 1 भी है और 5 भी है इसके अंदर। यहाँ तक बात क्लियर है। Of the penal code with prior permission writing of a session जज। अब क्या करेगा, अगर इन ऑफेंस के तहत उनको वो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर है पाकिस्तान पेनल कोड के, इन दोनों हमारे पास, अ, जो भी सेक्शंस ऊपर दिए गए हैं प-, प्रॉपर्टी से रिलेटेड या फिर डॉक्यूमेंट्स ट्रेड्स या प्रॉपर्टी मार्क्स से रिलेटेड जो होते हैं मैटर, सेक्शन 4 हमारे पास 65 टू 477 ए तक जो भी हैं हमारे पास डॉक्यूमेंट्स ट्रेड या फिर प्रॉपर्टी मार्क्स से रिलेटेड जो मैटर होते हैं उनसे रिलेटेड है। अगर इन दोनों में इन ऑफिसर को ये डॉक्यूमेंट्स या कोई चीज़ रिक्वायरमेंट है तो फिर वो सेशन जज से पहले परमिशन लेगा। In other cases with the prior permission in writing of the high court, अगर इसके अलावा कोई और भी केस है, ठीक है, तो फिर हाई कोर्ट से परमिशन लेना ज़रूरी है। यहाँ तक बात क्लियर है। अब चले जाते हैं हम सब सेक्शन 2 पर। सब सेक्शन 2 हमारे पास डील करता है कि any person required under this section merely to produce a document or other thing shall be deemed to have complied with the requisition if he causes such document or thing to be produced instead of attending personally to produce the same. अब कोई भी शख्स के अगेंस्ट में अगर कोई समन निकलते हैं, कोई आर्डर होता है कि वो डॉक्यूमेंट्स पेश करे या फिर कोई और चीज़ कोर्ट के अंदर पेश करे, ठीक है, वो शख्स खुद पेश नहीं होता है पर्सनली, मगर उनके बिहाफ पर या फिर वो चीज़ जो है हमारे पास रिक्वायर की गई है, डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, या फिर जो चीज़ है वो कोर्ट में पेश की जाती है, खुद पेश नहीं होता है, तो फिर वो समझा जाएगा कि आर्डर की कंप्लायंस हो गई है, ठीक है, आर्डर पर अमल हो गया है। जैसा कि मैंने नोटिंग करके रखी है कि दस्तावेज़ पेश कर दे और ख़ुद पेश ना हो तो समझा जाएगा कि आर्डर पर अमल हो गया है। यहाँ तक बात क्लियर है। इसके बाद हम इसका सब सेक्शन।
थ्री देख लेते हैं। सब सेक्शन थ्री किसके बारे में डील करता है? सब सेक्शन थ्री डील करता है nothing in this section shall be deemed to affect the Evidence Act 1872, जो अभी हमारे पास क्या है, कानून शहादत है, ठीक है। कानून शहादत के सेक्शन हमारे पास आर्टिकल सिक्स और आर्टिकल जो सेवन है, ठीक है। अब पहले तो हमारे पास एविडेंस एक्ट था जिसके सेक्शन वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री और वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर, ठीक है, वो सेक्शन डील करते हैं evidence as to affair of state और ऑफिशियल कम्युनिकेशन, ठीक है। इसमें ये हमारे पास, अ, शर्त दी गई है या फिर रेस्ट्रिक्शन दी गई है कि इस तरह के जो भी मैटर्स होंगे स्टेट से रिलेटेड जो भी होंगे, इनसे आप जो है एविडेंस नहीं मंगवा सकते, ठीक है। अगर कोई उसके लिए ख़ास स्पेशल प्रोविजंस होंगे तभी आप एविडेंस मंगवा सकते हैं। Nothing in this in this section shall be deemed to affect the Evidence Act 1872 section one one twenty three and one twenty four are to apply to a letter, postcard, telegram or other documents or any parcel or thing in the custody of the postal or telegraph authorities. जो भी टेलीग्राफ अथॉरिटीज़ के पास कुछ चीज़ें मौजूद हैं, जैसा कि लेटर है, कोई ख़त है, कोई पार्सल वगैरह है, तो फिर उसको पेश करने के लिए उसकी जो है प्रोडक्शन के लिए आप आर्डर नहीं कर सकते। आ रही बात समझ में? ये एक हमारे पास, अ, इम्यूनिटी दी गई है, ठीक है। इसके बाद हम चले जाते हैं हमारे पास सेक्शन 95 पर। 95 बात करता है procedure, procedure as to letters and telegrams. अब जो हमारे पास उसका तरीक़ेकार क्या होगा, जब खतूत और जो टेलीग्राम है, टेलीग्राम मीन्स वायर के थ्रू जो पैगामात भेजे जाते हैं ना, थ्रू वायर, उसको कहते हैं टेलीग्राम, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास क्या है, पोस्ट वगैरह, लेटर्स किस में आ गए, ख़त वगैरह, ख़त वगैरह तो हम पोस्ट के थ्रू भेजते हैं। टेलीग्राम्स पहले हुआ करते थे, अभी नहीं। यहाँ से हम लिखत में भेजते थे तार के ज़रिए, ठीक है, वहाँ उसका प्रिंट निकल जाता था, ठीक है। आ रही बात समझ में? सबसेक्शन वन बात करते हैं, if any document parcel or thing in the custody is in the opinion of any magistrate, ठीक है, कोई भी डॉक्यूमेंट पार्सल या किसी चीज़ की जो कस्टडी जो है in opinion of any magistrate, किसी मजिस्ट्रेट की ओपिनियन हो या फिर हाई कोर्ट या फिर सेशन कोर्ट की, wanted for the purpose of any investigation, तो फिर उसकी कस्टडी की क्या है, वो किसी इन्वेस्टिगेशन में रिक्वायर है या फिर किसी इंक्वायरी में या ट्रायल या other proceeding under this code, इस कोड के तहत कोई भी दूसरी प्रोसीडिंग्स हो, सच मजिस्ट्रेट और कोर्ट में रिक्वायर, तो फिर ऐसा मजिस्ट्रेट या फिर जो कोर्ट है, ठीक है, वो रिक्वायर कर सकती है, वो मांग सकती है द पोस्टल और टेलीग्राफ अथॉरिटीज़, उस टेलीग्राफ पोस्ट का हमारे पास पोस्ट ऑफिस है या फिर उस टेलीग्राफ अथॉरिटी से, एज द केस में भी जैसा भी केस हो, टू डिलीवर सच डॉक्यूमेंट, के वो डॉक्यूमेंट्स दें हमें पार्सल या फिर वो पार्सल और थिंग या जो भी चीज़ है, to such person as such magistrate और कोर्ट डायरेक्ट, जैसा कि जो मजिस्ट्रेट है या फिर जो कोर्ट है, सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट, जैसी भी हिदायत दे कि जिस शख्स को, किस शख्स को आपने डिलीवर करना है, ठीक है। Parcel or thing to such person as the magistrate or court direct, कि किस शख्स को आपने देने, जिसको, जिस शख्स को, को मजिस्ट्रेट डायरेक्शन दे या फिर हाई कोर्ट या फिर सेशन कोर्ट डायरेक्शन दे कि इस शख्स को आप हैंड ओवर करें ये चीज़। यहाँ तक बात क्लियर है। इसके बाद हम चले जाते हैं हमारे पास सेक्शन नंबर, हमारे पास सब सेक्शन 2 95 का सब सेक्शन 2। सब सेक्शन 2 बात करता है इफ़ एनी सच डॉक्यूमेंट, अगर कोई भी ऐसा दस्तावेज या पार्सल और थिंग या फिर पार्सल हो या फिर कोई चीज़ हो, as in opinion of any other magistrate या फिर, अ, किसी और मजिस्ट्रेट या फिर डिस्ट्रिक्ट सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है, और मजिस्ट्रेट या फिर कोई और पुलिस ऑफिसर को ज़रूरत हो इस चीज़ की, ठीक है, उस डॉक्यूमेंट्स की, उस हमारे पास चीज़ की, for any such purpose he may require the postal और टेलीग्राम, टेलीग्राफ डिपार्टमेंट, कि वो किसी भी, अ, हमारे पास, अ, चीज़ में उनको रिक्वायर है, किसी भी मकसद के लिए उनको उस चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है, टेलीग्राफ डिपार्टमेंट की, एज द केस में भी, फिर चाहे केस कुछ भी हो, to cause search to be made, तो फिर वो सर्च किया जाएगा, and, and to detain such document parcel or thing pending the orders of any such court, ठीक है, तो फिर जब तक उस कोर्ट के आर्डर पेंडिंग है तब तक उस डॉक्यूमेंट्स को ये कोर्ट क्या करेगी, डिटेन करके रखेगी, मीन्स अपने पास से रोक के रखेगी, इस चीज़ को जब्त करके रखेगी। यहाँ तक बात क्लियर है। Thank you so much.